ओम श्री साई राम। प्यारे छात्रों, अब हम नौवीं कक्षा का एकांकी भीम और राक्षस इसका अध्ययन करें। सबसे पहले हम इसके लेखक विष्णु प्रभाकर का परिचय कर लें। लेखक विष्णु प्रभाकर का जन्म उत्तर प्रदेश के मीरापुर जिले के मुजफ्फरनगर में सन 1912 ईस्वी में हुआ। उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में हुआ उनका जन्म। वे अनेक पत्र पत्रिकाओं के संपादक रहे। संपादक माने एडिटर, समाचार पत्रों के संपादक रहे, अनेक समाचार पत्रों के। उन्हें केंद्र साहित्य अकादमी पुरस्कार तथा सोवियत लैंड का पुरस्कार इत्यादि दो पुरस्कार उन्हें प्राप्त हुए। उनकी कृतियाँ, कृतियाँ माने साहित्यिक कृतियाँ, उनकी साहित्यिक कृतियाँ इस प्रकार हैं। एकांकी संग्रह, नाटकों का संग्रह, प्रकाश और परछाइयाँ, ऊंचा पर्वत गहरा सागर, माँ का बेटा, इंसान और अन्य एकांकी, अशोक तथा अन्य एकांकी, माँ बाप इत्यादि उनके एकांकी हैं। उनसे लिखित उपन्यास, उपन्यास माने कादम्बरी, अंग्रेजी में नॉवेल कहते हैं, अर्धनारीश्वर, तट के बंधन, निशिकांत, स्वप्नमयी व दादा की कचहरी, ये उनके उपन्यास हैं। और उन्होंने जीवनी, जीवनी लाइफ हिस्ट्री, बायोग्राफी, आवारा मसीहा नामक जीवनी भी लिखी है उन्होंने। कहानी का आशय या उद्देश्य, इसमें क्या मुख्य विषय उन्होंने बताया है, देखें। इस पौराणिक एकांकी में, यह पौराणिक महाभारत की एक घटना है, इसमें भीम द्वारा बकासुर के वध की कथा वस्तु। महाभारत में भीम ने किस प्रकार बकासुर की हत्या की, बकासुर का वध किया, यह इसकी कथा वस्तु है। इसमें संदेश है, मैसेज है, दानवता पर मानवता की जीत। दानवता माने दानव का गुण, राक्षस का गुण, और मानवता, मनुष्यत्व, दानवता पर मनुष्यत्व, राक्षसी गुण पर मन, मनुष्य का गुण कैसे जीत माने विजयी होता है, जय पाता है। तथा अच्छाई के सामने बुराई की हार, अच्छाई अच्छा काम, ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸ, ಒಳ್ಳೆಯ ಗುಣ, अच्छाई के सामने बुराई की हार, बुराई माने बुरा ಸ್ವಭಾವ, ಕೆಟ್ಟ ಸ್ವಭಾವ, ಒಳ್ಳೆಯತನದ ಎದುರು ಕೆಟ್ಟ ಗುಣದ ಸೋಲು. ಇದು ಈ ಕಥೆಯ ಮುಖ್ಯ ಉದ್ದೇಶ, ಮುಖ್ಯ ಸಂದೇಶ. अब इसका, इसके मुख्य शब्दों के अर्थ, कठिन शब्दों के अर्थ देखें। दानव माने राक्षस, संभालना देख रेख करना, ಆರೈಕೆ ಮಾಡು, ನಿರ್ವಾಹ करना, सहसा ಏಕಾಏಕ್, ಒಮ್ಮಿಂದೊಮ್ಮೆಲೆ, ಸಡನ್ಲಿ, भाग्य फूटना, दुर्भाग्य आना, ಅದೃಷ್ಟಹೀನ होना, ಪಹೇಲಿ ಬುझಾನ, ಘುಮಾ ಫಿರಾಕರ್ ಬಾತೇಂ ಕರ್ನ, ತಿರುಗಿ ತಿರುಗಿ ಮಾತಾಡೋದು, ಸ್ಪಷ್ಟ ಮಾತಾಡದಿರುವುದು, ಬಾರಿ ಸರದಿ ಟರ್ಮ್, ಉಜಾಡ್ನ ಬರ್ಬಾದ್ ಕರ್ನ, ನಾಶ್ ಕರ್ನ, ಫಡಕ್ನ ಹಿಲ್ನ ಅಲ್ಲಾಡುವುದು, ಬಿಕ್ನ ಬೇಚಾಜಾನ ಮಾರಲ್ಪಡುವುದು, ಮಸ್ತಿ ಉನ್ಮತ್ತತ ಆವೇಶ್ ಉತ್ಸಾಹ, ಫಾಂಕ್ನ ನುಂಗುವುದು ಟು ಸ್ವಾಲೋ, पानी पिलाना एक मुहावरा है, विशेष अर्थ वाला शब्दों का समूह मुहावरा कहते हैं उसे। सबक सिखाना इसका अर्थ है। पानी पिलाना माने सबक सिखाना, ಪಾಠ ಕಲಿಸುವುದು. ಚಬಾನ ಖಾನ ತಿನ್ನೋದು, ಪಟಕ್ನ ಗಿರಾನ, ಚೀಖ್ನ ಚಿಲ್ಲಾನ ಚೀರುವುದು, ಬೊಬ್ಬೆ ಹೊಡೆಯುವುದು, ಶರಾರತ್ ದುಷ್ಟತ ಕೆಟ್ಟ ಗುಣ, ತಂಗ್ ಕರ್ನ ಪರೇಶಕಾರ್ ಪರೇಶಾನ್ ಕರ್ನ ತೊಂದರೆ ಮಾಡುವುದು, ಹಕಲಾನ ರುಕ್ ರುಕ್ ಕರ್ ಬೋಲ್ನ ನಿಂತು ನಿಂತು ಮಾತನಾಡುವುದು, ನಿಲ್ಲಿಸಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ಮಾತಾಡುವುದು, ವಧ್ ಹತ್ಯ ಕೊಲ್ಲುವುದು, ಸಹಾರ ಆಧಾರ್, ವಿಪದ ಕಷ್ಟ ವಿಪತ್ತುಗಳು ತೊಂದರೆಗಳು ಕಷ್ಟಗಳು, ರಮಣ ಆನಂದಪಾನ ಮಗ್ನ ಹೋನ, ಅಸಲಿ ಸಚ್ಚ ನಿಜವಾದ, ಭುಗತ್ನ ಸಹನ ಅನುಭವ ಕರ್ನ ಸಹಿಸಿಕೊಳ್ಳುವುದು, ರಖವಾಲಿ ಪಹರೇದಾರಿ ಕಾವಲು ಮಾಡುವುದು, ಅಜೀಬ್ ವಿಚಿತ್ರ, ಗದ್ದಿ ಸಿಂಹಾಸನ, ಸಬ್ರ್ ಸಹನಶೀಲತಾ, ಮುಠ ಮುಷ್ಟಿ, ಬಹಕಾನ ಧೋಖಾ ದೇನ ಮೋಸ ಮಾಡೋದು ಅಥವಾ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿಸು. ಸಾಬೂತ್ ಸಬ್ ಎಲ್ಲವೂ. ಮಾರ್ನ ಪೀಟ್ನ ಬಡಿಯುವುದು. ಚೀರ್ನ ಫಾಡ್ನ ಹರಿಯುವುದು. ಖಬರ್ದಾರ್ ಸಾವಧಾನ್ ಜಾಗ್ರತೆ. ಜಬಾನ್ ಸಂಭಾಲ್ನ ನಾಲಿಗೆ ಬಿಗಿ ಹಿಡಿಯುವುದು. ಲಾಶ್ ಶವ ಅಥವಾ ಹೆಣ. अब हम सीधे भीम और बकासुर इस एकांकी का सारांश देखें। इसकी कथा वस्तु महाभारत की एक घटना है, जहां भीम बकासुर नामक एक राक्षस की हत्या कर देता है। महाभारत में दुर्योधन पांडवों को लाक्षागृह में बंदी बनाकर रखकर उनकी हत्या करना चाहता है। ಲಾಕ್ ಲಾಕ್ಷಾಗೃಹ ಅಂದರೆ ಲಾಖ ಕಾ ಘರ್, ಅರಗಿನ ಮನೆ. ಅರಗಿನ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅವರನ್ನು ಇರುವ ಹಾಗೆ ಮಾಡಿ ಅದಕ್ಕೆ ಬೆಂಕಿ ಹಾಕಿ ಕೊಲ್ಲಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡ್ತಾನೆ. तो इस लाक्षागृह से पांडव बच जाते हैं, और ತಪ್ಪಿಸಿಕೊಳ್ತಾರೆ. और बाद में वह पांचाल देश का एक नगर है, एकचक्र नगर। पांचाल देश का एक नगर है एकचक्र, उसके आसपास के प्रदेश में गहरा वन है, ದೊಡ್ಡ ಕಾಡು। इस गहरे वन में एक बकासुर नामक एक राक्षस था। उस राज्य में जो राजा था वह बहुत दुर्बल था, वीक राजा। तो बकासुर इसका असली राजा बन गया। इस राजा को दबाकर ಅವನನ್ನು ಅದುಮಿ ಹಿಡಿದು ಅಥವಾ ಅವನ ಪ್ರಭಾವವನ್ನು ತಗ್ಗಿಸಿ ಇವನ ಬಕಾಸುರನ ಪ್ರಭಾವವೇ ಜಾಸ್ತಿ ಆಯ್ತಾಯ್ತು. तो बकासुर ही एकचक्र नगर के नकली राजा बकासुर को, यह नकली राजा था बकासुर, नकली राजा था, असली राजा कोई दूसरा था। ನಿಜವಾದ ರಾಜ ಬೇರೆ, ಇವ ತಾನು ರಾಜನಾಗಿ ನಕಲಿ ರಾಜನಾಗಿ ಮೆರೆಯುತ್ತಾ ಇದ್ದ. ಆಡಳಿತ ಎಲ್ಲ ಇವನದ್ದೇ. बकासुर को एक गाड़ी अन्न, दो भैंसे और एक मनुष्य रोज भेजना था। इस राज्य के सभी लोगों पर उसी के कहने के अनुसार उसे रोज हर दिन एक गाड़ी अन्न, ಒಂದು ಗಾಡಿ ಅನ್ನ ತುಂಬ ಅನ್ನ, दो भैंसे ಎರಡು ಎತ್ತುಗಳು, एक मनुष्य रोज उसे खाने के लिए भेजना चाहिए था। बकासुर इसका पेट इतना बड़ा था, इसे इतना खाना चाहिए था रोज। हम भी समाज में कहते हैं कोई अधिक खाता है तो वो बकासुर के जैसे खाता है, हम कहते हैं। तो इसी प्रकार ये इतनी चीज़ें उसे रोज भेजना चाहिए था।
नगर के सब लोगों ने मिलकर बारी बांध ली. ಬಾರಿ ಅಂದರೆ ಸರದಿ, ಒನ್ ಬೈ ಒನ್, ಒಂದರ ನಂತರ ಒಂದು ಮನೆಯಿಂದ ಒಂದು ದಿನ, ಇನ್ನೊಂದು ಮನೆಯಿಂದ ಇನ್ನೊಂದು ದಿನ, ಹಾಗೆ ಬಾರಿ ಬಾರಿಯಾಗಿ ಸರದಿ ಸರದಿಯಾಗಿ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಮನೆಯಿಂದ ಪ್ರತಿದಿನ ಇದೆಲ್ಲ ಹೋಗಬೇಕು. ಏಕ್ ಗಾಡಿ ಅನ್, ದೋ ಭೈಂಸೆ, ಎರಡು ಎತ್ತುಗಳು, ಏಕ್ ಮನುಷ್ಯ. तो इसको खा लेता था वो रोज. इतनी भूख थी, ಇಷ್ಟು ಹಸಿವೆ ಅವನಿಗೆ. तो लोगों ने सब मिलकर एक बारी बांध ली. ಸರದಿ, ಒಂದಾದ ಮೇಲೆ ಒಂದು ಮನೆ ಅವರು ಕಳಿಸಿಕೊಡುವುದು ಅಂತ. ಜಿಸ್ ದಿನ್ ಜಿಸ್ಕಿ ಬಾರಿ ಆತಿ, ಯಾವ ದಿನ ಯಾವ ಮನೆಯ ಸರದಿ, ಬಾರಿ ಮನೆ ಸರದಿ ಟರ್ಮ್, उस दिन उसी घर से सब सामान बकासुर को भेजा जाता था. तो निश्चय होता था कि किस दिन किस घर से ये सभी सामान बकासुर को भेजा जाएगा. तो उस दिन एक गरीब ब्राह्मण के घर की बारी थी. ಒಂದು ದಿನ ಒಬ್ಬ ಬಡ ಬ್ರಾಹ್ಮಣನ ಸರದಿ, ಅವನು ಆ ದಿನ ಎಲ್ಲ ವಸ್ತುಗಳನ್ನು ಕಳಿಸಿಕೊಡ್ಬೇಕು. उसे इन सभी चीज़ों को उस दिन भेजना चाहिए था बकासुर को. घर के सभी व्यक्ति रो रहे थे. क्यों? घर का एक आदमी को भेजना है, उसे बकासुर खा डालेगा. कोई अन्न भैंसे खाएगा तो दुख होता है, फिर भी आदमी को खाएगा तो उस घर वालों को कितना दुख होगा. इसलिए सारे घर के ब्राह्मण के घर के सारे लोग रो रहे थे, ಅಳ್ತಾ ಇದ್ರು. तो ब्राह्मणी कहती है, ब्राह्मण की पत्नी ब्राह्मणी कहती है, आज मैं जाती हूँ, तुम सब घर के घर में रहो, आज मैं जाती हूँ। ಇವತ್ತು ನಾನು ಹೋಗ್ತೇನೆ. बच्चे बड़े हो गए हैं, छोटे छोटे बच्चे नहीं हैं, बच्चे बड़े हो गए हैं, उनको देख रेख करना आसान है। उन्हें पालन में करने में कोई कठिनाई नहीं होगी, बच्चों को पालन करने में आपको कष्ट नहीं होगा। तब ब्राह्मण कहता है, ब्राह्मणी का पति ब्राह्मण कहता है, तू मत जाना, तू अब बकासुर के पास मत जाना, बच्चे इतने बड़े नहीं हुए हैं, बच्चे छोटे छोटे हैं, इनका पालन करने के लिए तू चाहिए घर में। फिर बेटी का विवाह भी होना है, बेटी तो विवाह के लिए तैयार हुई है, उसका उसका विवाह होना है, ಮದುವೆ ಆಗ್ಬೇಕು ಅವಳಿಗೆ. मैं ही जाऊंगा तो मैं जाऊंगा। तो ब्राह्मण कहता है मैं जाऊंगा बकासुर के पास, वो मुझे खा डाले। इतने में ಇಷ್ಟರಲ್ಲಿ ब्राह्मण की बेटी लड़की लड़की जाने के लिए तैयार हो गई। ब्राह्मण और ब्राह्मणी से उनकी बेटी कहती है, माँ बाप आप मत जाना, मैं जाऊंगी।
लड़की जाने के लिए तैयार हुई, वह कहती है आज मैं जाऊंगी बकासुर के पास। तो ब्राह्मणी कहती है, लड़की की माता कहती है, मेरे रहते मेरे बच्चे मरने को जाएं, मेरे आंखों के सामने मैं जीवित रहते हुए मेरे बच्चे, मेरी बेटी बकासुर को खाने के लिए मैं भेज दूं, वो मर जाए। मैंने ऐसा पाप क्या किया है, बच्चों को मरना आंखों के सामने देखने का पाप क्या किया है मैंने, ಅಷ್ಟು ಪಾಪ ನಾನೇನು ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೆದುರೇ ಮಕ್ಕಳು ಸಾಯೋದನ್ನು ನೋಡಬೇಕಲ್ಲ। कहकर ब्राह्मणी जोर से रोती है, क्या मुझे ऐसा एक बुरा दिन आ गया। इतने में उसी आसपास कुंती और भीम वहीं रहते हैं आसपास ये वन में, ये ब्राह्म ये पांडव उसी वन में रहते थे। तो उनको मालूम होता है कि इस घर में इतना शोर हो रहा है, ये रो रहे हैं। वे वहीं आसपास थे। वे कहते हैं, वे देखते हैं कुंती और उसका बेटा भीम दोनों ब्राह्मणी से पूछते हैं। यह इसका रोना सुन सुन सुनकर वहां आते हैं और पूछते हैं कि किस विपत्ति के कारण, किस संकट के कारण, विपत्ति यानी संकट, कष्ट, वह रो रही है और घर वाले सभी रो रहे हैं। यद्यपि ब्राह्मण अपना दुख बताकर अतिथियों को दुखी करना नहीं चाहता। ये इस घर के ये कुंती, भीम और पांडव सभी उस घर के अतिथि थे, तो घर को आए हुए आदमी थे, तो उनको अपना दुख कैसे बताना, अपना दुख बताकर अतिथियों को दुखी नहीं करना चाहिए, ब्राह्मण का उद्देश्य था, ब्राह्मण का विचार था। वो अपना दुख बताकर अतिथियों को दुखी करना नहीं चाहता था। ब्राह्मणी पति से विनती करती है, फिर भी ब्राह्मणी अपने पति ब्राह्मण से रिक्वेस्ट करती है, विनती करती है कि ये परदेसी हैं, ये यहाँ के नहीं हैं, इन्हें यहाँ का सारा विषय मालूम नहीं है, ये परदेसी, परदेसी माने दूसरी जगह में रहने वाले, दूसरे गांव वाले, दूसरे प्रदेश वाले हैं, उन्हें यहाँ की कहानी, यहाँ की घटना यह सब मालूम नहीं है, ये परदेसी हैं, किसी दूसरे जगह में रहने वाले हैं, इसलिए इनको बकासुर की बात बताइए। ब्राह्मणी पति से कहती है, इनको बताइए, इनको मालूम नहीं है इस बकासुर क्या कर रहा है, इस, इस यहाँ के लोगों को बहुत कष्ट दे रहा है, सबको खा रहा है, यह बताइए। भीम भी बकासुर के बारे में जानना चाहता है, तो ये बकासुर कौन है, इन यहाँ के लोगों को कष्ट, इतना कष्ट देने वाला, गाड़ी अन्न दो भैंस से एक आदमी को रोज खाकर कष्ट देने वाला बकासुर कौन है, इसके बारे में जानना चाहता है भीम भी।
तब ब्राह्मण ने बताया इस बकासुर की घटना, बकासुर का काम, इसका स्वभाव, यह सब बता देता है ब्राह्मण भीम को और कुंती को। इस एक चक्र नगर का राजा बड़ा दुर्बल है। तो हमारा इस प्रदेश का एक चक्र नगर का राजा, असली राजा बड़ा दुर्बल है, वीक है, वो इतना शक्तिशाली नहीं है, वह केवल गद्दी पर बैठना जानता है। तो यहाँ का असली राजा गद्दी पर, सिंहासन पर बैठना इतना जानता है, उसे शासन करना, लोगों का पालन करना, लोगों का सुख दुख देखना वह नहीं जानता है। तो बकासुर नामक इस जंगली प्रदेश में एक एक राक्षस है, बकासुर नामक राक्षस असली राजा बनकर लोगों की रक्षा करता है। तो यहाँ का असली राजा कौन है? बकासुर, वही शासन करता है। तो सिंहासन पर बैठा हुआ राजा सच्चा राजा नहीं है, वह नाम के वास्ते राजा है, किंतु असली राजा बकासुर है, वही उसका शासन ही यहाँ चलता है। लोगों की रखवाली करता है वह बकासुर। वह कहता है कि मैं लोगों की रक्षा मैं करने वाला राजा मैं हूं। इसके बदले में बकासुर रोज एक गाड़ी अन्न। तो ये बकासुर किस प्रकार यहाँ के लोगों की रखवाली, रक्षा करना, देखरेख करना, तो इसके बदले में क्या चाहता है वह? उसे लोगों से उसे क्या चाहिए, क्या भेजना है लोगों लोग उसे? एक गाड़ी अन्न, एक गाड़ी अन्न, दो भैंसे, ಎರಡು ಎತ್ತುಗಳು, और एक आदमी, इतना वो रोज खाता है। एक गाड़ी अन्न, दो भैंसे और एक आदमी। लोगों से मांगता है, वह भेजने के लिए मांगता है। उसका आदेश है कि हर रोज मुझे इतनी चीजें, एक गाड़ी अन्न, दो भैंसे और एक आदमी, लोगों से मांगता है और खाता है। इतना भूख है उस राक्षस को, ಎಷ್ಟು ಹಸಿವೆ ಅವನಿಗೆ। ಯಹ ಪಿಛಲೆ ಚಾಲೀಸ್ ಸಾಲೋं से, ನಲ್ವತ್ತು ವರ್ಷದಿಂದ ನಡ್ಕೊಂಡು ಬರ್ತಾ ಉಂಟಿದು। पिछले चालीस सालों से चलता आ रहा है यह क्रम। रोज एक घर से एक आदमी, एक गाड़ी अन्न, दो भैंसे उसे भेजना चाहिए। यह वह नकली राजा का, जो अब असली राजा है, उसका आदेश है। तो कुछ लोग चालीस सालों से आ रहा है, लोग कुछ दिन रो पीट कर सहन कर लेते हैं। तो जिसकी बारी आ जाती है उस घर के लोग रोते रहते हैं और एक आदमी को भेजते हैं, और कुछ दिन तक इसी दुख में रोते बहुत दुखित हो जाते हैं और बाद में वे भूल जाते हैं।
भीम पूछता है इस ब्राह्मण ब्राह्मणी और इसके घर वालों से, यह बात तुमने पहले क्यों नहीं बताई? हम इसी वन में इतने दिन रहे आसपास में, तुमने मुझे हमें यह बात क्यों नहीं बताई? ಇಷ್ಟು ದಿನ ನಮಗೆ ಈ ವಿಷಯ ಹೇಳಲೇ ಇಲ್ಲ ಯಾಕೆ? यह बात तुमने पहले क्यों नहीं बताई? क्या यहाँ आदमी बिकते हैं? बिकते हैं, बेचे जाते हैं? तो ये घर वाले अपने घर में कोई आदमी नहीं है तो किसी आदमी को परचेस करके, बेचकर, कोई बेचने वाले से खरीद कर आदमी को भेज देते हैं क्या? ತಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಯಾರಾದರೂ ಮನುಷ್ಯ ಇಲ್ಲವಾದರೆ ಬಕಾಸುರನಲ್ಲಿ ಕಳಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಮನುಷ್ಯರನ್ನು ಕೊಂಡುಕೊಂಡು, ಅಂದರೆ ಯಾರಾದರೂ ಮಾರುವವರು ಬೇಕು. ಕ್ಯಾ ಆದ್ಮಿ ಯಹಾಂ ಬಿಕ್ತೆ हैं, बेचे जाते हैं, ಮಾರಲ್ಪಡ್ತಾರೋ ಮನುಷ್ಯರು ಇಲ್ಲಿ? तो ब्राह्मण बोला, सब लोग अपने कष्ट सहन कर लेते हैं, तो यह कष्ट या तो अपने घर से भेज देते हैं या किसी से खरीद लेते हैं, नहीं तो राक्षस सारे नगर को कष्ट करेगा। किसी प्रकार या तो खरीद कर या तो घर वाले को भेजकर इस कार्य को पूरा करना चाहिए। बकार को, बकासुर को ये सब भेजना चाहिए। और हजारों मनुष्यों को एक साथ खा जाएगा वह। अगर किसी घर से ये चीज़ें उसे नहीं पहुंचाई जाए, नहीं भेजे जाए, तो वह क्या करेगा? नाराज होकर बकासुर हजारों मनुष्यों को एक साथ खा जाएगा। इतना दुष्ट है वह, इतना भूखा राक्षस है वह। ಸಾವಿರಾರು ಮಂದಿಯನ್ನು ಒಮ್ಮೆಲೇ ತಿಂದಾನು ಅವನು। हजारों को एक साथ खा जाएगा, इतना नाराज वाला, क्रोध वाला राक्षस है वह। इसलिए किसी प्रकार यहाँ के लोग इन सभी कष्ट को सह लेते हैं और व्यवस्था करते हैं। यहाँ आदमी बिकते हैं। आपने पूछा क्या यहाँ आदमी बिक-, बिकते हैं, बेचे जाते हैं? यहाँ आदमी बेचे भी जाते हैं। या तो उसके घर से कोई जाता है, घर में कोई नहीं है तो उसके खरीद कर, कोई बेचने वाला होगा आदमी को, उसे खरीद कर बे-, भेज देते हैं। मेरे पास पैसा नहीं है, ब्राह्मण कहता है मेरे पास पैसा नहीं है किसी आदमी को खरीदने के लिए, ಇನ್ನೊಬ್ಬನನ್ನು ಕೊಂಡುಕೊಂಡು ಒಬ್ಬ ವ್ಯಕ್ತಿಯನ್ನು ಕಳಿಸ್ಲಿಕ್ಕೆ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಹಣ ಇಲ್ಲ। मेरे पास पैसा नहीं होता, पैसा होता तो एक आदमी खरीद कर भेज देता मैं। मेरे पास पैसा नहीं है, रुपये नहीं है, रुपये होते तो किसी को खरीद कर मैं भेज देता और मैं आराम से रह देता। तो भीम बोला, क्या उस राक्षस को पाठ पढ़ाने वाला तुम में कोई नहीं है? उस राक्षस, उस दुष्ट राक्षस को ಪಾಠ ಪಢಾನೆ ವಾಲ, ಪಾಠ ಕಲಿಸುವ, ಅವನಿಗೆ ಸರಿ ಬುದ್ಧಿ ಹೇಳಿಕೊಡುವ, ಅವನಿಗೆ ತಕ್ಕ ಶಿಕ್ಷೆ ಕೊಡುವ. ತೋ ಪಾಠ ಪಢಾನ ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ಪಾಠ ಕಲಿಸುವಂಥದ್ದ, ಅದರ ಅರ್ಥ ಅವನಿಗೆ ಶಿಕ್ಷಿಸುವಂತಹ, ಅವನಿಗೆ ಸರಿಯಾದ ಒಂದು ಪಾಠ ಕಲಿಸುವಂತಹ. कोई तुम में नहीं है, यहाँ के प्रदेश में कोई उसका विरोध करके सामना करने वाले कोई नहीं है, ಯಾರು ಇಲ್ವೋ? हिम्मत करो, तुम साहस करो, धैर्य करो, तो उसे मार सकते हो, उसे मार डाल सकते हो उस राक्षस को। क्या चाहिए? तुम्हें हिम्मत चाहिए, धैर्य चाहिए, साहस चाहिए। तुम सब चिंता मत करो। तो भीम कहता है फिर भी तुम चिंता मत करो, तुम्हें धैर्य हो तो तुम ही उसे मार डाल सकते थे, किंतु अब चिंता मत करो, चिंता ಮಾಡಬೇಡಿ। तुम चिंता, तुम सब चिंता मत करो, तुम में से कोई नहीं जाएगा। तो आज से तुम्हारे घर से, इस गांव के, इस आसपास के, इस नगर के आसपास प्रदेश के घर से कोई आदमी नहीं जाएगा, मनुष्य नहीं जाएगा। कुंती बोली तब तो उसे मार सकते हो। कुंती बोली तब, कुंती बोलती है तुम इस घर से कोई नहीं जाना चाहिए, तुम सब चिंता मत करो, तुम में से कोई नहीं जाएगा, मेरा बेटा भीम जाएगा, मेरा बेटा भीम है वह आज जाएगा, और तुम्हारे किसी भी घर से कोई आदमी नहीं जाएगा। मैं अपने बेटे को आज बकासुर के पास भेजती हूँ। मेरे पास पांच बेटे हैं, एक बेटा नहीं। धर्मराज, भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव, ये पांच पांडव ये मेरे बेटे हैं। ये धैर्यशाली हैं, साहसी हैं। उनमें से भीम अत्यधिक साहसी है, उसे आज भेज दूंगा, तुम्हारे घर से कोई नहीं भेजना चाहिए। तो इतने में भीम सुनता है और भीम तैयार हो जाता है। भीम तैयार हो जाता है जाने के लिए। उत्साह से उसकी भुजाएं फड़कती हैं, उसे बहुत उत्साही हो जाता है। भुजाएं फड़कना, भुजाएं हिलना, बहुत उत्साहित हो जाता है ऐसा साहस कार्य करने के लिए। फड़कना, हिलना। वह कहता है, भीम कहता है, मेरे नेत्र उसे देखने आतुर हैं, ನನ್ನ ಕಣ್ಣುಗಳಿಗೆ ಅವನು ನೋಡಬೇಕೆಂಬ ಒಂದು ಆತುರ। बहुत आशा है मुझे उसको, उस बकासुर को देखने के लिए।
हम रहें तो बकासुर किसी को नहीं सताएगा। अगर हम जाएं, अगर मैं जाऊं तो बकासुर आज से किसी को सताना कष्ट नहीं देगा। सताएगा कष्ट देगा, वो कोई कष्ट नहीं देगा, मैं उसे मार डालूं। तो आज से इस बकासुर का कोई कष्ट इस प्रदेश को नहीं, उसे मैं मार डालूंगा। ब्राह्मण और उसकी पत्नी कुंती और भीम की उदारता और सहायता के लिए कृतज्ञता प्रकट करते हैं। तो अब कुंती ने क्या बताया, मैं भीम को बताऊं तो भीम, भीम को भेज दूं तो भीम कहता है मैं उसे जाकर मार डालूं, कोई चिंता नहीं तुम्हें। तो यह सब सुनकर ब्राह्मण और ब्राह्मणी सुनते हैं इसे सुनकर इस कुंती और भीम की उदारता, जनरोसिटी और सहायता, तो वो सहायता कर रहे हैं भीम और कुंती, तो भीम की सहायता के लिए कृतज्ञता प्रकट करते हैं। ब्राह्मण और ब्राह्मणी बहुत कृतज्ञ हैं, बहुत उपकार स्मरण करते हैं। जंगल में बक तो इस प्रकार, इसी प्रकार भीम इस एक गाड़ी अन्न और दो भैंसे के साथ वहां चले जाता है। वहां जाने के बाद भीम उस गाड़ी से अन्न बैठकर खा रहा है। भीम अन्न खा रहा है, देख लो, वहीं कुछ दूर बकासुर है। जंगल में बकासुर के मकान के सामने, बकासुर के मकान, मकान माने घर, उसके घर के सामने भीम चिल्लाते हुए, शोर मचाते हुए, बब्बे ಹೊಡೆಯುತ್ತಾ, जोर से बोलता, चिल्लाते हुए, मुट्ठी भर, मुष्टि तुम्ब, मुट्ठी भर कर अन्न खाता है। मूंठ मूंठ लेकर अन्न खा रहा है भीम। इतने में वह भीम को तो इतने में राक्षस भीम को दुष्ट बदमाश कहकर पूछता है। इतने में बकासुर इस भीम को, भीम खा, भीम का खाना देख रहा है दूर से। ए दुष्ट, तू क्या कर रहा है? बदमाश, बदमाश ಅಂದ್ರೆ ಕೆಟ್ಟವ। अरे दुष्ट बदमाश कहकर पूछता है कि तू मेरा भोजन क्यों खा रहा है? यह इस बकासुर के लिए आया हुआ अन्न है, तू क्यों खा रहा है? तू कौन हो? तब भीम कहता है, हे बकासुर, तू झूठा है, ನೀನು ಸುಳ್ಳುಗಾರ, ಮೋಸಗಾರ, ಭೈನ್ಸ್ ಜೈಸಾ ಹೇ ತೂ, ಬಡೇ ಭೈನ್ಸ್ ಎತ್ತಿನ ಹಾಗೆ ಇದ್ದಿ, ಕೋಣದ ಹಾಗೆ ಇದ್ದಿ ನೀನು. ಭೈನ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಕೋಣ, भैंस जैसा है, तू मुझे बहकाता है, इस प्रकार कहकर मुझे धोखा देता है। बहकाना, धोखा देना, ಮೋಸ ಮಾಡು, ದಾರಿ ತಪ್ಪಿಸು. ನೀನು ಈ ರೀತಿಯಾಗಿ, ಈ ರೀತಿಯಾಗಿ ನನ್ನನ್ನು ಜೋರು ಮಾಡಿ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿಸ್ತಾ ಇದ್ಯಾ?
भीम से बकासुर कहता है, बकासुर कहता है, अरे भीम तो ಜಬಾನ್ ಸಂಭಾಲ್ ಕರ್, ನಾಲಿಗೆ ಬಿಗಿ ಹಿಡಿ, ನಾಲಿಗೆ ಉಂಟು ಅಂತ ಏನೇನು ಮಾತಾಡಬೇಡ, ಜಬಾನ್ ಸಂಭಾಲ್ ಕರ್, जीभ को नियंत्रण करके बातचीत करो। ತುझे ಅಭಿ ಪಾನಿ ಪಿಲಾ ದೂಂ ಮೈ, ನಿನಗೆ ನೀರು ಕುಡಿಸ್ತೇನೆ ಭೀಮಾ, ನೀನು ಹೀಗೆಲ್ಲ ಮಾತಾಡಬೇಡ, तू इतना जबान संभाल कर बात कर, नहीं तो पानी पिला दूंगा। ಪಾನಿ ಪಿಲಾನ ನೀರು ಕುಡಿಸುದು ಅಂದ್ರೆ ನಿನಗೆ ಬುದ್ಧಿ ಕಲಿಸುದು. ತುझे ಖಾನಾ ಡಾಲು तो ಮೇರಾ ನಾಮ್ ಬಕಾಸುರ್ ನಹೀ, ನಿನ್ನನ್ನು ಕೂಡ ತಿಂದಾಗ್ತೇನೆ ಈಗ, ಇಲ್ಲ ನನ್ನ ಹೆಸರು ಬಕಾಸುರ ಅಲ್ಲ, ಮೇರಾ ನಾಮ್ ಬಕಾಸುರ್ ನಹೀ. तब भीम बकासुर को कुश्ती लड़ने के लिए बुलाता है। अरे बकासुर, तुम मुझे अब हम दोनों कुश्ती करें, लड़ाई करें, कौन जीतता है देखेंगे। लड़ाई के लिए बुलाता है और उसका गला दबा देता है। देखो वह बकासुर है, वह भीम, भीम और इन दोनों में लड़ाई होती है, युद्ध होता है। इस राक्षस का गला दबा देता है, दबाना ಒತ್ತು दबा देता है। भीम कहता है, अरे बकासुर, तो चालीस साल से ನಲ್ವತ್ತು ವರ್ಷದಿಂದ एक गाड़ी अन्न रोज, दो भैंसे ಎರಡು ಎತ್ತು और एक आदमी को रोज खा रहा है, कहाँ है वह सब? और ತಿಂದದ್ದೆಲ್ಲ ಎಲ್ಲಿಯುಂಟು? कहाँ है वह सब? निकाल, बाहर निकाल। भीम बकासुर को मारता है, पीटता है। बकासुर मारकर धरती पर फेंक देता है। तो बकासुर आंखें फाड़कर, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು, आंखें फाड़कर धरती पर फाड़कर चीखता है, चिल्लाता है, शोर मचाता है, ಬೊಬ್ಬೆ ಹೊಡಿತಾನೆ, ಜೋರ್ ಜೋರಾಗಿ ಅಳ್ತಾನೆ, ಬೊಬ್ಬೆ ಹೊಡಿತಾನೆ। भीम उसे धरती पर फेंक देता है, ಭೂಮಿಗೆ ಅಪ್ಪಳಿಸ್ತಾನೆ ಅವನು। और चीर डालता है, उसे फाड़ डालता है। ಚೀರ್ನ ಫಾಡ್ನ ತುಂಡು ತುಂಡು ಮಾಡು, ಹರಿದಾಕು, ಬಕಾಸುರನ ಶರೀರವನ್ನು ಹರಿದಾಕ್ತಾನೆ ಭೀಮ। राक्षस भयंकर चीख के साथ, भयंकर चिल्लाने के साथ, भयंकर शोर मचाने के साथ मर जाता है। राक्षस मर जाता है। देखो इधर राक्षस मर जाना, गिर पड़ा है। तब वह बकासुर के सैनिक डर से कांपते आते हैं। इस बकासुर के सैनिक वहां आ जाते हैं, उन्हें डर लगा, हमारे राजा को किसने मार डाला। कांपते, कांपना नड़गुದು, कांपते आते हैं। भीम उन्हें चेतावनी देता है, इन सैनिकों को वार्निंग, चेतावनी।
खबरदार, जागृत ಸೈನಿಕರೇ ಜಾಗೃತಿ. अब गांव वालों को तंग न करना, इस गांव वालों को एक गाड़ी अन्न, दो भैंसे और एक आदमी को भेजने के लिए तंग करना, बाधा करना, ತೊಂದರೆ ಮಾಡಬೇಡಿ, ಜಾಗೃತೆ. ಲೇ ಜಾओ ಉಸ್ ಲಾಶ್ ಕೋ, ಆ ಹೆಣವನ್ನು ತಗೊಂಡೋಗಿ, ಲಾಶ್ ಮಾನೆ ಶವ, ಹೆಣ. नगर के दरवाजे पर रख दो इस शव को, इस बकासुर के शव को इस नगर के दरवाजे पर, ಈ ನಗರದ ಗೇಟಿನ ಹತ್ತಿರ ಕೊಂಡೋಗಿ ಹಾಕಿಬಿಡಿ. सब गांव वाले देख लें, सब गांव वाले इसे देखकर बहुत खुश हो जाएंगे कि आज से यह विपत्ति नष्ट हो गई है, विपत्ति नहीं है, हम आराम से रहेंगे, ऐसा खुशी से रहेंगे इस गांव वाले। तो अब इस पाठ के कुछ गृह कार्य, होमवर्क या अभ्यास देखें। तो मैं अब तुम्हें केवल प्रश्न दूंगा, इसका अगला भाग है उसमें तुम्हें इसका, इसके उत्तर भी मैं दे रहा हूँ। तो प्रश्न इस प्रकार हैं, तो इसके उत्तर देने की कोशिश करो, अभ्यास करो। एक वाक्य में उत्तर लिखिए। बकासुर कहाँ रहता था? भीम कौन था? राक्षस का नाम क्या था? भीम ने बकासुर की लाश को कहाँ रखने के लिए कहा? लाश को माने शव को। कुंती के बेटे कितने थे? भीम और राक्षस एकांकी के लेखक कौन है? अब दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए। ब्राह्मण के घर में सब लोग क्यों रो रहे थे? दूसरा प्रश्न, बकासुर क्या काम करता था और उसके बदले में क्या लेता था? तो इस प्रकार इस एकांकी का पहला भाग हमने समाप्त कर लिया। अगले भाग में बाकी हम अभ्यास और व्याकरण देखेंगे। साईराम।